हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो पिछले कुछ दिनों से आपको अक्सर न्यूज़ में सुनाई दे रहा है about DehingPatkai Elephant Reserve. तो यहाँ पे जो भी Coal Mining हो रही है, तो यहाँ पे national board of wild life ने जो Coal Mining की अप्रूवल दिया है, तो इसके पीछे जो यहाँ पे जो आसाम में DehingPatkai Elephant Reserve जो आसाम में है, तो यहाँ पे अलग-अलग जो एनजीओ है, अलग-अलग जो संगठन है, इसके ऊपर प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो प्रोटेस्ट हो रहा है, इसका मेन डिमांड्स क्या क्या है, यहाँ पे इसका मेन जो एनवायरमेंटल कंसर्न क्या क्या है, इससे पर्यावरण को कैसे क्षति पहुँच सकती है, इसके बारे में डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे जो national board of wild life इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो आपके environmental science point of view के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट एक प्रैक्टिकल, अ, एक यहाँ पे टॉपिक है जो आप कभी भी इग्नोर नहीं कर सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट, आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं ऐसा टॉपिक। तो इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक Subscribe नहीं किया है तो इसको प्लीज Subscribe कर लीजिए, ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलते रहें। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं, हमने अपना वेबसाइट जो है उसको रिलीज किया है, तो इसमें मार्च और अप्रैल महीने के करंट अफेयर्स का कंप्लीट पीडीएफ जो है आप लोग यहाँ भी जो हमारे नीचे दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। एकदम ही कम एक प्राइस है यहाँ पे। और इस वीडियो का जो नोट है आज शाम तक आपको मिल जाएगी। दोनों ही जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे national board of wild life इन्होंने जो है आसाम के जो DehingPatkai Elephant Reserve है, यहाँ पे जो है Coal Mining की अप्रूवल दे दी है। तो इससे पहले अप्रैल 2020 में एक बैठक हुई थी, तो उस बैठक में नॉर्थ ईस्टर्न कोल फील्ड जो एक कोल इंडिया लिमिटेड का ही एक यूनिट है, इसको अप्रूवल दिया है कि DehingPatkai Elephant Reserve के 98.59 हेक्टेयर्स के जो जमीन है उस पे ओपन कास्ट माइनिंग किया जा सकता है। तो यहाँ पे देखिए कोल इंडिया लिमिटेड ऐसा नहीं कि इन्होंने कभी माइनिंग किया ही नहीं, उसके ऊपर प्रोटेस्ट हो रही है। 2003 से लेके 2019 तक 16 साल यहाँ पे अलग-अलग तरीके से माइनिंग किया है DehingPatkai Reserve में। तो यहाँ पे देखिए DehingPatkai Reserve में यहाँ पे जो Coal Mining हो रही है उसका बहुत ही पॉसिबल थ्रेट जो है एनवायरनमेंट के ऊपर आ सकती है। अलग-अलग यहाँ पे जो अ, संगठन है, एनजीओ से यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं। इनफैक्ट जो फॉरेस्ट मैन ऑफ इंडिया है आसाम से जो है जादव पायेंग, इन्होंने भी उसके ऊपर कंसर्न बताई है। तो यहाँ पे DehingPatkai Wildlife Sanctuary ये जो है ये लगभग 111 स्क्वायर किलोमीटर पे फैला हुआ है और DehingPatkai Elephant Reserve जो है 937 स्क्वायर किलोमीटर में यहाँ पे फैला हुआ है। तो DehingPatkai वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है DehingPatkai Elephant Reserve का ही एक पार्ट है। तो इसको अगर मैप में देखेंगे आपको थोड़ा सा पता लग जाएगा। तो देखिए यहाँ पे जो है ये है आसाम, अरुणाचल प्रदेश, तो यहाँ पे नागालैंड, मणिपुर। तो इस पार्ट में जो है आसाम के डिब्रूगढ़, तिनसुकिया, इनफैक्ट शिवसागर के भी कुछ जिला में और अरुणाचल प्रदेश के कुछ एरिया में यहाँ पे फैला हुआ है। तो आपको मुझे कमेंट बॉक्स पे लिख के बतानी है कि आसाम में कितने वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है और कौन से कौन से नेशनल पार्क है, ये आपको मुझे कमेंट बॉक्स पे लिख के बतानी है। तो देखिए यहाँ पे जो भी DehingPatkai के बारे में थोड़ा सा हम लोग को जान लेना चाहिए। तो DehingPatkai Elephant Reserve जो है उसी में DehingPatkai वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहाँ पे जो है इंक्लूड होती है, दोनों एक ही है। यहाँ पे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है एलिफेंट रिजर्व के अंदर ही आती है यहाँ पे। तो ये कहाँ कहाँ पे लोकेटेड है? डिब्रूगढ़ और तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट जो है आसाम में लगभग जो 111 स्क्वायर किलोमीटर एरिया में जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये फैला हुआ है, जिसको अमेज़न ऑफ द ईस्ट भी बोला जाता है। यानी कि जो ईस्ट का जो यहाँ पे लंग्स, जैसे कि अमेज़न ब्राजील का है, यहाँ पे ईस्ट का लंग्स बोला जाता है। इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया है, जयपुर, अपांग, अपर डिहिंग रिवर और डिरॉक रेन फॉरेस्ट। तो यहाँ पे इसको जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का जो डिक्लेरेशन, ये दर्जा जो मिला था 2004 में मिला था। तो यहाँ पे देखिए ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये अरुणाचल प्रदेश का एक पार्ट जो है डिब्रू देओमाली एलिफेंट रिजर्व, इसके साथ भी यहाँ पे कनेक्टिंग है। तो DehingPatkai ये नेम कैसे आया? तो दिहिंग जो है एक रिवर है जो वहां से बह के जाती है, पटकाई जो है एक हिल है जो यहाँ पे सेंचुरी जो है अभयारण्य के साथ यहाँ पे एसोसिएटेड है। तो यहाँ पे अलग-अलग जो एनजीओ है उन्होंने कैसे कंसर्न दिखाई है। तो एक यहाँ पे आसाम में बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन सोसाइटी है जिसका नाम है अरण्य। तो यहाँ पे काफी कंजर्वेशन के ऊपर, बायोलॉजी के ऊपर, जो एनवायरमेंटल के ऊपर यहाँ पे रिसर्च करती रहती है। तो यहाँ पे मेन कंसर्न बताया है कि जो DehingPatkai Elephant Reserve का एक पार्ट है सालेकी, सालेकी प्रपोज जो रिवर रिजर्व फॉरेस्ट है, तो यहाँ पे जो भी Coal Mining हो रही है उसके ऊपर यहाँ पे कंसर्न बताया है। तो यहाँ पे मेनली यहाँ पे बोला गया है कि गवर्नमेंट को यहाँ पे जो भी Coal Mining हो रही है उसको फेज मैनर पे यहाँ पे उसको हटानी चाहिए। और जो भी लोग यहाँ पे Coal Mining के साथ 2003 से लेकर 2019 तक यहाँ पे उनकी जो जीविका चल रही थी उन लोग को यहाँ पे ऑल्टरनेटिव अपॉर्चुनिटीज देनी चाहिए, क्योंकि उन लोग की जो यहाँ पे Coal Mining से ही वो अपनी रोजी रोटी संभालते थे, उसको यहाँ पे जो है ऑल्टरनेटिव अपॉर्चुनिटीज मिलनी चाहिए। और यहाँ पे गवर्नमेंट हो या फिर अलग-अलग जो एजेंसीज हो, जो भी लोग उस जो Coal Mining एरियाज के 10 किलोमीटर रेडियस में आते हैं, क्योंकि पोल्यूशन का खतरा बहुत ही ज्यादा होता है, होती है, उन लोग को भी हेल्थ इंश्योरेंस कवर मिलनी चाहिए। तो इसके अलावा भी अरण्यक ने काफी चीजों के बारे में यहाँ पे पॉइंट्स आउट किया है। यहाँ पे देखिए कि एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट, यानी कि जो एनवायरमेंटल इंपैक्ट होगा Coal Mining के लिए उसका भी असेसमेंट होनी चाहिए, ताकि यहाँ पे जो Coal Mining को उसको यहाँ पे उसकी जो यहाँ पे इंपॉर्टेंस को, उसकी जो निगेटिव इफेक्ट्स को यहाँ पे दिखाया जा सकता है। तो यहाँ पे देखिए कि जो एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट का जब तक फाइनल रिजल्ट ना आए, कोई भी फ्रेश Coal Mining उसका अप्रूवल नहीं देना चाहिए। यहाँ पे स्पेशली कुछ दिन पहले जो है मिनिस्ट्री ऑफ जो environmental and forest and climate change ने जो है OIL इंडिया लिमिटेड को भी परमिशन दिया है कि Dibru Saikhowa National Park, वो भी आसाम में ही है, उसमें जो है हाइड्रोकार्बन यहाँ पे जो टेस्टिंग ड्रिल किया जा सकता, जाने कि यहाँ पे जो है परमिशन दे दिया है OIL इंडिया लिमिटेड को। तो यहाँ पे ये टेक्नोलॉजी जो उन लोग यूज कर रहे हैं वो टेक्नोलॉजी का नाम है एक्सटेंडेड रीच ड्रिल। तो यहाँ पे इस, इसके जरिए जो भी उस एरिया में जितने भी ड्रिलिंग करने की बात है इस टेक्निक से किए जाएंगे। तो लगभग ऐसा बताया जा रहा है कि तीन से चार किलोमीटर जो जमीन से नीचे तक यहाँ पे ड्रिलिंग हो सकती है, जो यहाँ पे Dibru Saikhowa National Park में यहाँ पे किया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जो ये एक्सटेंड यहाँ पे जो ये जो मेन इंपॉर्टेंस जो दिखाया गया है, जो यहाँ पे एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट का जो रिपोर्ट है दो हज़ार अठारह में, जो यहाँ पे जो एक्सटेंडेड रिसर्च ड्रिल के हिसाब से यहाँ पे जो किया गया था, तो उसमें पॉल्यूशन के कुछ कुछ सोर्सेस के बारे में भी बोला गया था कि नॉइज पॉल्यूशन जो हो सकती है वहाँ पे, जिससे वहाँ पे जो भी चिड़िया है, जो भी बर्ड्स है यहाँ पे, जो लोकल बर्ड्स हो या फिर जो माइग्रेटेड बर्ड्स हो, यहाँ से जो हटके चले जा सकते हैं, because noise उनको पसंद नहीं होता है। और इसका मेन जो एनवायरमेंटल कंसर्न भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, जो यहाँ पे साले की जो रेन फॉरेस्ट यहाँ पे जहाँ पे ये जो प्रपोज किया गया है वो मेनली एक एलिफेंट कॉरिडोर है, जो फॉरेस्ट का यहाँ पे जो एक हिल स्लोप पे आती है। तो यहाँ पे इसका जो है इंपैक्ट वहाँ पे फ्लोरा और फोना में बहुत ज्यादा यहाँ पे पड़ सकता है। तो ऐसे बहुत सारे जो एनिमल्स होते हैं, लाइक यहाँ पे एलिफेंट हो, टाइगर्स हो, उन लोग को बहुत ही बड़ा एरिया चाहता है, जरूरत होते हैं ताकि उन लोग सर्वाइव कर सके और उनकी ब्रीडिंग हो सके, तभी उनकी पॉपुलेशन जो यहाँ पे बढ़ेगी। लेकिन जो भी प्रपोज माइनिंग एरिया यहाँ पे बताया गया है लगभग एक सौ ग्यारह square kilometre Dehing Patkai wildlife sanctuary का, तो यहाँ पे एलिफेंट रिजर्व का मेन कोर एरिया है। तो यहाँ पे क्या होता है कि एलिफेंट जो है यहाँ पे ट्रेडिशनली उसी एरिया से यहाँ पे जाती रहती है। तो इसी एरिया में अगर ओपन कास्ट Coal Mining होगी तो डेफिनेटली एलिफेंट उसके आसपास नहीं आएंगे, भटक जाएंगे या अलग जगह उन लोग को जाना पड़ेगा, जिसका इंपैक्ट जो है बहुत ही खतरनाक हो सकता है। जो भी ह्यूमन जो हैबिटेट एरिया है वहां से जा सकते हैं। बहुत सारे एलिफेंट को यहाँ पे जो है पोचर्स यहाँ पे उनकी जो हत्या भी किया जा सकता है, उनकी जो यहाँ पे आइवरी टीथ के लिए यहाँ पे, तो बहुत सारे इंपैक्ट यहाँ पे पड़ सकता है। तो इकोलॉजिकल बैलेंस जो है उस एरिया का खराब हो सकता है, ये भी पॉइंट्स यहाँ पे मेंशन किया गया है। तो इसके साथ ही हम लोग जो है national board of wild life जो है इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो ये बेसिकली जो है इसकी जो ऑफिशियली इसको स्टार्ट किया गया था दो हज़ार तीन में according to the wild life protection act nineteen seventy two के हिसाब से। तो ये देखिए national board of wild life ये जो ministry of environment forest and climate change के अंदर काम करते हैं, और इसके जो चेयरमैन जो है प्रधानमंत्री है जो यहाँ पे कंजर्वेशन और डेवलपमेंट जो है वाइल्ड लाइफ एंड फॉरेस्ट के बारे में यहाँ पे रेस्पॉन्सिबल है। तो यहाँ पे एन जो national board of wild life है ये एक एडवाइजरी यहाँ पे कमेटी है जो यहाँ पे गवर्नमेंट को जो कंजर्वेशन ऑफ वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड कुछ भी पॉलिसी मेकिंग है उस पर गाइडेंस करती है। एक चीज याद रखिएगा कि national board of wild life का जो स्टैंडिंग कमेटी है उसके जो चेयरमैन कौन है, जो minister of environment and protest forest and climate change के मिनिस्टर है। तो यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि ये सब जो है कंसर्न करने के बाद ही आगे बढ़ने चाहिए, क्योंकि एक तो बात है कि एनर्जी सोर्सेज के लिए कोल जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन यहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज के बारे में भी सोचनी चाहिए, इसके बारे में भी यहाँ मेंशन किए गए हैं, जिसके हिसाब से जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी कि इकोनॉमी भी डेवलपमेंट हो और एनवायरमेंट पे भी उसका इफेक्ट ना पड़े, तो इसके बारे में भी यहाँ पे सोच के एक साइंटिफिक तरीके से इसको रिसर्च करके आगे बढ़नी चाहिए। तो ये था हम लोग का complete analysis regarding the coal mining जो DehingPatkai Elephant Reserve में यहाँ पे होने वाली है और उसके ऊपर यहाँ पे एक्चुअली प्रोटेस्ट हो रहा है। आशा करते हैं इससे आपको बहुत कुछ चीजें समझ में आया होगा। और ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा इसको प्लीज लाइक कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए, इसको शेयर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है और आप लोग का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा इंस्पायर करता है और भी हार्ड वर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, देखते रहिए Studyrise, take care, thank you and जय हिंद।